साथियों नमस्कार, मैं Kailash Sharma, motor vehicle inspector. Road safety and motor vehicle regulation से रिलेवेंट आज आपके साथ मैं नया टॉपिक में लेकर आया हूँ, assignment of other state vehicle, यानी कि अन्य राज्यों के जो वाहन होते हैं उनका पुनः पंजीयन यानी कि उनका Assignment यानी कि पुनः जो रजिस्ट्रेशन क्रमांक होता है वो कैसे दिए जाते हैं और कब लेने चाहिए, इसके बारे में आज को आप बताने की कोशिश करूंगा। उससे पहले कि अपन वीडियो स्टार्ट करें, अगर पूर्व के मेरे वीडियो आपको पसंद आए और मेरे चैनल को अभी तक आपने subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर ले और बेल आइकन दबा दे, जिससे कि इनसे संबंधित कोई भी जो है नया वीडियो अपडेट्स होगा तुरंत आपको मिल सके। तो अपन स्टार्ट करते हैं assignment of other state vehicle. Central motor vehicle act 1988 के अंदर सेक्शन 47 के अंदर assignment of other state vehicle के बारे में बता रखा है, यानी कि अन्य राज्य के जो वाहन होते हैं उनको किसी दूसरे राज्य में ले जाते हैं, ठीक ना, या अपने राज्य में लाते हैं तो उस पर पुनः पंजीयन कराना अनिवार्य है। वो किन किन परिस्थितियों में वो अपन आगे देखेंगे। तथा सेंट्रल motor vehicle rule 1989 के रूल चौपन में इसका प्रोसीजर बता रखा है कि जो री Assignment है वो री Assignment किस प्रकार से किया जाता है। जैसा कि आपको पता है कि अपन बहुत बार other state से vehicle यहाँ पे लाते हैं, अपने स्टेट का vehicle होता है और अपन दूसरे स्टेट में रजिस्टर्ड कराते हैं vehicle को, फिर अपन वह vehicle कभी पकड़ा जाता है, ठीक है ना, पकड़े जाते हैं और अपने जुर्माना लगाया जाता है। तो अगर कोई अन्य राज्य का वाहन है, ठीक है ना, और वो अपने राज्य में आप लाके चलाते हो और उस वाहन को अगर 12 महीने से ज़्यादा अपने राज्य में रखते हो तो उस पर यहाँ का नंबर यानी कि ओन जो वहाँ का है वह उस स्टेट का पंजीयन क्रमांक लेना अनिवार्य है। यानी कि if vehicle kept in other state, ठीक है ना, more than 12 month you should have to assign new registration mark. यानी कि अगर 12 महीने से ज़्यादा किसी अन्य राज्य का वाहन अपने राज्य में अपने राज्य में रखते हैं तो आपको उसका पुनः पंजीयन यानी कि नया पंजीयन क्रमांक उस राज्य का पंजीयन क्रमांक लेना अनिवार्य है। लेकिन साथियों यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखना, ये केवल मैं पंजीयन क्रमांक के बारे में बता रहा हूँ, Tax के बारे में नहीं बताऊँ। Tax का हो सकता है क्योंकि Tax स्टेट मैटर होता है, Tax का हो सकता है अलग हो सकता है कि Tax के लिए आपको वो राज्य आपको 7 दिन, 1 महीना, साल, ठीक है ना, 6 महीना कितने अलाउ करता है किस vehicle के लिए, वो अलग मैटर है। अपन यहाँ पे केवल री Assignment की बात करें यानी कि उसके पंजीयन क्रमांक के बारे में अभी बात कर रहे हैं, ठीक है ना। Tax के बारे में अपन बाद में बात करेंगे कि Tax कब लाइबल हो जाता है उस पर, ठीक है ना। तो 12 महीने से अगर ज़्यादा यहाँ पर रहता है तो उसको उसके तो उस वाहन के लिए आपको उस राज्य के पंजीयन क्रमांक लेने अनिवार्य होते हैं। सेकंड, यदि आपका वाहन बी ए सीरीज का vehicle है, ठीक है ना, तो आपको उस वाहन के ऊपर री असाइन यानी कि उसको Assignment करना, उसको पुनः पंजीयन करवाना, उस राज्य में पंजीयन क्रमांक लेना अनिवार्य नहीं होता है। बी एस सीरीज के बारे में मैंने अलग से 2 वीडियो बना रखे हैं जहां से आप देख सकते हैं कि बी एस सीरीज के लिए क्या प्रोसीजर है, एक राज्य से दूसरे राज्य में ले, ले जाते हैं तो उस समय क्या प्रोसीजर है। उस केस के अंदर आपको एक इंटीमेशन लेटर होता है, वो लेटर देना पड़ता है, वो आप डिटेल से इन वीडियो के अंदर देख सकते हैं। तो अगर आपका रेगुलर सीरीज है और 12 महीने से ज़्यादा रख रहे हैं तो आपको लेना है, और बी एस सीरीज है तो आपको लेने की जरूरत Assignment करनी होती है। तीसरा, जब आप कोई भी vehicle एक राज्य से दूसरे राज्य में ले लाते हैं तो लाने से जब आप वहाँ पे एक आपको एनओसी जारी करानी पड़ती है, यानी कि motor vehicle rules का एक फार्म होता है 28, वो आपको जारी, जारी कराना पड़ता है, जिसे नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट कहते हैं। लेकिन नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट जारी कराने से पहले आप एक चीज ये कंफर्म करें, also check any restriction by honourable court और NGT on fuel type, Bharat stage standards and model condition of vehicle in a city where do you want to assign. यानी कि आप एनओसी जब जारी करवाएं उससे पहले यह निश्चित कर लें कि आप जिस राज्य और जिस जिले के अंदर वो वाहन ले जा रहे हैं उस जिले के अंदर माननीय सुप्रीम कोर्ट या अन्य किसी कोर्ट द्वारा या एनजीटी द्वारा कोई भी उस सिटी के अंदर रेस्ट्रिक्शन नहीं लगा होता है, लगाया हुआ है। रेस्ट्रिक्शन कैसे, जैसे कि फ्यूल टाइप में लगा सकते हैं कि भाई इस सिटी के अंदर इस फ्यूल का, डीजल का फ्यूल का वाहन नहीं चल सकता है, या मॉडल कंडीशन का हो सकता है कि इससे साल 10 साल पुराना, 15 साल पुराना वाहन नहीं चल सकता है, या फिर भारत स्टेज स्टैंडर्ड का हो सकता है, यानी कि B S four, B S three, B S two, इससे पुराना वाहन उस सिटी के अंदर नहीं चल सकता है। तो पहले ये कंफर्म कर ले कि उस सिटी के अंदर इस टाइप से कोई रेस्ट्रिक्शन तो लगाया हुआ नहीं है, क्योंकि जब आप एक बार एनओसी जारी करा लेंगे और वहाँ पे आपका Assignment होगा नहीं vehicle, तो फिर वापस आपको एनओसी कैंसिल कराने के वापस वहाँ पे ले जाना पड़ेगा, तो आपके अननेसेसरी एक बर्डन बढ़ जाएगी। तो इसलिए सबसे पहले कंफर्म करें, ठीक है ना, कि भाई वहाँ पे मेरा vehicle रजिस्टर्ड हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। जैसे मैं एग्जाम्पल देता हूँ, जैसे एनसीआर क्षेत्र है, नेशनल कैपिटल रीजन एरिया है, एनसीआर क्षेत्र के अंदर जैसे डीजल के vehicle है, 10 साल से पुराना ज़्यादा नहीं चल सकते हैं, और भी कंडीशन हो सकती है। इसके अलावा नॉन अटेनमेंट सिटी है, यानी कि जैसे 100 जो नॉन अटेनमेंट सिटी है, उन नॉन अटेनमेंट सिटी के अंदर भी रेस्ट्रिक्शन लगाए हुए हैं।
इकतीस,
जैसे मैं राजस्थान राज्य की बात करता हूँ, ठीक है ना, राजस्थान राज्य के अंदर 5 नॉन अटेनमेंट सिटी है, जयपुर, जोधपुर, कोटा, उदयपुर और अलवर। इन 5 शहरों के अंदर आप 15 वर्ष से जो ज़्यादा पुराने vehicle है उन vehicle को पंजीयन नहीं करवा सकते हैं, री Assignment नहीं करवा सकते हैं। तो इसी प्रकार से अन्य स्टेट की जो नॉन अटेनमेंट सिटी है, नॉन अटेनमेंट सिटी का मतलब होता है मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी, ठीक है ना। तो ये टोटल 100 सिटी है अभी तक।
इकतीस, इकतीस,
इन 103 सिटी की जो लिस्ट है वो लिस्ट मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे रखी है, वहाँ से आप लिस्ट में देख सकते हैं कि आपका शहर है वो नॉन अटेनमेंट सिटी के अंदर आता है या नहीं आता है, और आता है तो वहाँ के गवर्नमेंट द्वारा क्या-क्या रेस्ट्रिक्शन लगा रखे हैं। तो एनओसी जारी करने से पहले यह आप कंफर्म कर लें कि वो वहाँ पे वो पंजीयन हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। अब आपने एनओसी जारी करा ली, एनओसी जारी करने के बाद इसका प्रोसीजर क्या है अप्लाई करने के लिए, procedure for assign new registration mark. सबसे पहले एक एप्लीकेशन फॉर्म होता है, form 28, central motor vehicle rule का एक फॉर्म है, फॉर्म 27 एप्लीकेशन फॉर्म होता है, ठीक है, री Assignment के लिए, ठीक है ना, उसको एप्लीकेशन फॉर्म लगाएंगे। नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, जैसे मैंने अभी कहा कि नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट फॉर्म 28 वो साथ में लगाएंगे। उसके बाद आपका वहाँ का एड्रेस प्रूफ हो जाएगा और आरसी और इंश्योरेंस हो जाएगा, तथा साथ में अप्रोप्रिएट फी एंड Tax, यानी कि उस स्टेट का जो Tax है वो आपको पे करना पड़ेगा और जो फीस है वो आपको पे करनी पड़ेगी। पे करने के बाद रजिस्टरिंग अथॉरिटी द्वारा यह संतुष्टि की जाती है कि भाई जो एनओसी लाया है या वो गाड़ी लाया है वो कहीं फ्रॉड तो नहीं है, फॉल्स तो नहीं है एनओसी। तो इससे पहले रजिस्टरिंग अथॉरिटी सेटिस्फाई होगा कि भाई इसने जो सारे डॉक्यूमेंट पेश किए, एनओसी पेश किए, vehicle पेश किए, ये बिल्कुल जेन्युइन है। अगर वो संतुष्ट हो जाएगा, संतुष्ट होने के बाद इसलिए वो एनओसी का कंफर्मेशन भी कर सकते हैं, ठीक है ना। अगर रजिस्टरिंग अथॉरिटी संतुष्ट नहीं हो तो वापस वहाँ पे जहाँ से आपने एनओसी जारी कराई है वहाँ एनओसी जारी करने के लिए वहाँ से एक लेटर देगा, ठीक है ना, कि भाई एनओसी जेन्युइन है या नहीं। जब रजिस्टरिंग अथॉरिटी संतुष्ट हो जाएगी एनओसी जेन्युइन है, उसके बाद आपके vehicle को नया नंबर, वहाँ का number new registration mark assign कर दिया जाएगा। तो ये थी अन्य राज्य के वाहनों को नए नंबर लेने की प्रक्रिया के बारे में। अब सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ होती है वो Tax होता है, ठीक है ना। बहुत बार लोगों के मन में ये रहता है कि भाई मैं गाड़ी तो लेकर आऊँ, मैं दिल्ली से या कहीं से भी गाड़ी की दूसरे राज्य से गाड़ी खरीद के लाऊं, लेकिन उस पर Tax कितना होगा, Tax इतना तो नहीं होगा मैं वो जो सेकंड हैंड गाड़ी ला रहा हूँ वहाँ या Tax इतना लग जाए कि वो गाड़ी मेरे महंगी पड़े। तो जैसे मैंने पूर्व में भी कहा है, Tax का होता है जो स्टेट मैटर है, प्रत्येक राज्य का Tax का स्लैब अलग अलग होता है, Tax के मोड ऑफ पेमेंट अलग अलग होते हैं, ठीक है ना। मैं यहाँ पे केवल राजस्थान राज्य के Tax के बारे में बात करूंगा, ठीक है ना। तो Tax ऑन vehicle, इस vehicle के ऊपर राजस्थान के अंदर कितना Tax लगता है। अगर कोई आपका vehicle ट्रांसपोर्ट vehicle है, ठीक है ना, यानी कि दूसरे स्टेट से आपको इनसे सपोज महाराष्ट्र से या कर्नाटक से कोई भी एक ट्रांसपोर्ट vehicle राजस्थान के अंदर लेके आ रहे हैं, तो ट्रांसपोर्ट vehicle जब राजस्थान में वो एंटर करेगा, एंटर करने के समय उसको एक Boarder tax होता है, ठीक है ना, राजस्थान राज्य का, उसको Boarder tax पे करना पड़ेगा सबसे पहले तो उसको वो ऑनलाइन ही पे होता है राजस्थान के अंदर, ठीक है ना। तो ऑनलाइन Tax पे कर दीजिए, ठीक है ना, फिर आप राजस्थान के अंदर एंटर हो सकते हैं। अगर आपने वो ऑनलाइन Tax पे नहीं किया है और आपका vehicle पकड़ा गया है, ठीक है ना, तो आपको वो Tax तो लगेगा लगेगा, साथ में मिनिमम 4 टाइम्स पेनल्टी आप पे इम्पोज होगी उस Tax की। तो इसलिए Boarder tax जरूर भर के अंदर प्रवेश करें। फिर अगर आपका vehicle नॉन ट्रांसपोर्ट vehicle है, ठीक है ना, यानी कि निजी वाहन है मेरा, ठीक है ना, तो निजी वाहन के अंदर आप वहां से एनओसी जारी कराइए, उस केस के अंदर आपको Boarder tax भरने की आवश्यकता नहीं है। अब उस vehicle पे Tax कितना होगा जब आप डॉक्यूमेंट पेश करेंगे, जैसे मैंने पहले ऊपर बताया, ठीक है ना, जब डॉक्यूमेंट एप्लीकेशन 27 के अंदर आप पेश करेंगे तो उस समय आपसे Tax लिया जाएगा। जैसे मैंने एक एग्जांपल दिया है, एक vehicle है जो मैं other state से खरीद के लाया हूँ, Maruti Swift Dzire VDI vehicle, इसका डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन 14 अगस्त 2017 है और इसकी एनओसी मैंने 5 अप्रैल 2023 को मैंने इश्यू करवाई है। यह vehicle मैं राजस्थान के अंदर लेके आ गया हूँ। राजस्थान में लेके आऊँगा तो सबसे पहले 1 अप्रैल को राजस्थान के अंदर इस vehicle की कॉस्ट कितनी है, ठीक है ना, एक्स शोरूम प्राइस यानी कि इस vehicle का सबसे पहले वो निकाली जाएगी। जैसे इसकी इनवॉइस कॉस्ट है, सॉरी वो नाइन लाख रुपए सपोज राजस्थान के अंदर उसकी एक अप्रैल को इस व्हीकल की कीमत है, तो नाइन लाख के ऊपर राजस्थान के अंदर वन टाइम Tax लिया जाता है इन नॉन ट्रांसपोर्ट vehicle पे। तो इसका वन टाइम Tax जो स्लैब है, स्लैब राजस्थान के अंदर क्यूबिक कैपेसिटी के हिसाब से Tax है, यानी कि अलग अलग जो स्लैब है अलग अलग क्यूबिक कैपेसिटी के हिसाब से अलग अलग है, कभी चार परसेंट, आठ परसेंट, दस परसेंट जो भी है, ठीक है ना। तो वन टाइम Tax जैसे इस vehicle पे, इस vehicle पे टेन परसेंट Tax एप्लीकेबल है, ठीक है ना। तो OTT at the rate of ten percent, जैसे तो नौ लाख का टेन परसेंट कितना हो गया, नब्बे हज़ार रुपये, ठीक है ना। पहले इसका फुल Tax निकलेगा, फुल Tax निकलने के बाद अब इसकी डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन कब की है, अगस्त सत्रह की, और आप एनओसी कब लेके आए हो, अप्रैल 2023 के अंदर एनओसी लाए हो, यानी कि आपका vehicle छः वर्ष पुराना vehicle है। छः वर्ष पुराना vehicle होने के कारण आपको प्रति वर्ष दस परसेंट रिबेट के हिसाब से आपको सिक्सटी परसेंट इस Tax के अंदर आपको रिबेट मिल जाएगी, यानी कि इसमें छः साल पुराना है तो सिक्सटी परसेंट रिबेट मिल जाएगी, यानी कि नब्बे हज़ार, नब्बे हज़ार का सिक्सटी परसेंट हो गया फिफ्टी फोर थाउजेंड, यानी कि फिफ्टी फोर थाउजेंड माइनस कर देंगे तो आपको छत्तीस हज़ार रुपये ये ओटीटी आपकी बनती है। अब इस ओटीटी के ऊपर राजस्थान के अंदर 12.5% सरचार्ज लिया जाता है, यानी surcharge at the rate of twelve point five percent, तो आ गया ये पैंतालीस रुपये, चार हज़ार पाँच सौ रुपये। ये ओटीटी और ये सरचार्ज दोनों को मिलाएंगे तो टोटल चालीस हज़ार पाँच सौ रुपये इस vehicle के लिए आपको राजस्थान के अंदर पे करने पड़ेंगे। तो पहले आप कंफर्म कर लें कि भाई Tax कितना लगता है। साथ के अंदर जो गवर्नमेंट की प्रेस्क्राइब्ड फीस है वो फीस भी Assignment की आपको देनी पड़ेगी। तो ये है Tax के बारे में। और वापस मैं कहता हूँ Tax का मैटर स्टेट मैटर है, Tax का हर स्टेट का अलग अलग हो सकता है। ये केवल मैंने राजस्थान राज्य के, राजस्थान स्टेट के Tax के बारे में बताने की कोशिश की है। तो ये था अन्य राज्यों के वाहनों को जो रीअसाइनमेंट करते हैं, यहाँ पे Assignment करते हैं, ठीक है ना, उन Assignment का तरीका क्या होता है, इस पर Tax कितना लगता है। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया है तो इसको जरूर ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, subscribe करें। Thank you. Jai Hind-Jai Bharat.